नमस्कार दोस्तों, आज हम आपके सामने चीन की खौफनाक सच्चाई पर एक बड़ा खुलासा करने जा रहे हैं, जिसको सुनकर आपको अपने कानों पर यकीन नहीं होगा। जी हां, coronavirus सबसे पहले चीन ने यह पूरी दुनिया में शोर मचाया था कि हमारे यहाँ coronavirus फैल गया है, लेकिन इस वायरस पर एक बड़ा खुलासा हुआ है जिसको सुनकर आप वाकई दंग रह जाएंगे। जी हां, खबर के मुताबिक चीन ने खुद coronavirus तैयार किया है, वो भी पूरी दुनिया को कमज़ोर करने के लिए, पूरी दुनिया को बर्बाद करने के लिए। मैं आपको बता दूं कि चीन पहले भी कई ऐसे काम कर चुका है जिस पर यकीन करना मुश्किल ही नहीं, नामुमकिन है। जी हां दोस्तों, चीन लगातार ऐसे काम कर रहा है जिससे कि पूरी दुनिया कमज़ोर हो जाए और चीन आगे बढ़े। चीन के इस नापाक हरकत से पूरी दुनिया वाकिफ है, लेकिन coronavirus के इस सच्चाई के बाद पूरी दुनिया को अब यकीन हो चला है कि चीन पूरी दुनिया को कमज़ोर करना चाहता है, लोगों को बर्बाद करना चाहता है और खुद को आगे बढ़ाने के लिए किसी भी हद तक वो जा सकता है। दोस्तों, चीन में एक शहर है वुहान, जहां पर एक मछली मार्केट है। मछली मार्केट से कुछ दूरी पर एक प्रयोगशाला है। बताया जा रहा है कि उस प्रयोगशाला में ही coronavirus तैयार किया गया था ताकि वो पूरी दुनिया को कमज़ोर कर सके। मैं आपको बता दूं कि कुछ लोग ये भी कह रहे हैं कि उस प्रयोगशाला में 605 चमगादड़ रखे गए थे, जिस चमगादड़ की वजह से ये coronavirus पूरी दुनिया में फैला है। जी हां, वहां के एक डॉक्टर के शरीर में चमगादड़ का ब्लड चढ़ा गया था या फिर चमगादड़ ने उन्हें नोच लिया था, जिसके बाद वो डॉक्टर coronavirus से ग्रसित हो गया और फिर पूरी दुनिया में वो संक्रमित हो गया। लेकिन कई बड़े-बड़े खुलासे हैं जो कि चीन से अब सामने आता जा रहा है। चीन का नापाक हरकत अब पूरी दुनिया के सामने आ गया है। मैं आपको बता दूं कि चीन पर यह आरोप है कि चीन ने खुद coronavirus को जन्म दिया है। जी हां, चीन ने खुद coronavirus तैयार किया है और उस प्रयोगशाला का पूरा का पूरा video भी लगातार इंटरनेट पर लीक हो रहा है कि किस तरीके से coronavirus को चीन ने तैयार किया है ताकि वो उस पर मेडिसिन बना सके और वो बेच सके। उसके बाद उसकी सोच ये थी कि पूरी दुनिया के लोगों को वो कमज़ोर करना चाहता था। अगर ये खबर सच साबित होती है तो ये साबित हो जाएगा कि चीन दुनिया का सबसे डेंजरस कंट्री है। दोस्तों, अगर आपको ये video इन्फॉर्मेशन देने वाली लगी तो इस चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कीजिए, video को लाइक कीजिए और बेल आइकॉन दबाइए। नमस्कार।